इन दिनों भीषण गर्मी से हर कोई पस्त है। चिलचिलाती गर्मी में आदमी को कूलर पंखे से कुछ राहत मिलती है तो वो भी बिजली कटौती की वजह से उससे छीन ली गई है। ऐसे में आदमी किसी तरह गर्मी का कहर काट रहा है। लोग गर्मी को किसी तरह बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन लड़के इस गर्मी में सुकून पाने के लिए नदियों, नहरों, तालाबों में डुबकी लगाने पहुंच जाते हैं। बिना सुरक्षा और सावधानी के नहाने वाले लड़के आए दिन हादसों का शिकार हो रहे हैं। बीते 24 घंटे के अंदर ऐसे ही 3 हादसों के बारे में जानकारी मिली है, जिसे देख और सुन आप अपने बच्चों और आसपास के बच्चों पर नजर रखने पर मजबूर हो जाएंगे। पहला हादसा बीती शनिवार हमीरपुर जिले के कुरारा थाना इलाके में हुआ। दरअसल सिरोड़ी गांव के 8 लड़के गर्मी के मौसम में ठंडे पानी का मजा लेने के लिए गांव के पास में ही बह रही यमुना नदी में नहाने पहुंच गए। आठों बच्चों ने नदी में डुबकी लगाई और 8 के 8 बच्चे नदी में बह गए। हालांकि डूबते बच्चों पर मछुआरों की नजर पड़ी तो मछुआरों ने किसी तरह 7 बच्चों को सकुशल बरामद कर लिया, लेकिन एक बच्चा लापता हो गया। मौके पर पहुंची पुलिस लापता बच्चे की तलाश कर रही है। अभी तक बच्चे का कोई अता पता नहीं है। दूसरा हादसा कानपुर में गंगा नदी के कोयला घाट के पास हुआ। दरअसल शनिवार को चकेरी थाना एक्स क्षेत्र के छबेलीपुरवा निवासी पुनीत और सुशांत गंगा नदी में नहा रहे थे। दोनों नदी में डूब गए। जब दोनों बच्चे घर नहीं पहुंचे तो उनके परिजन कोयला घाट पहुंचे, जिसके बाद गोताखोरों ने दोनों बच्चों को खोजना शुरू किया। कुछ देर बाद दोनों की लाश मिली। तीसरा हादसा मिर्जापुर में बह रही गंगा नदी के परशुराम घाट का है। गंगा नदी में नहा रहे भाई बहन नदी में बह गए। गोताखोरों ने भाई बहन की लाश को नदी से निकाला। ये महज 3 हादसे हैं। ऐसे हादसे रोज किसी न किसी नदी और नहर में हो रहे हैं। इन हादसों की वजह है बच्चों को तैरना न आना। गर्मी में सूखते पानी की वजह से नदी में धारा की गहराई का पता नहीं चल पाता। किसी स्पेशलिस्ट तैराक की निगरानी के बिना नहाना, ऐसे हादसे ना हो इसलिए बच्चों को नदियों नहरों में नहाने से रोकें, उन पर निगरानी रखें। Bureau report, NTTV Bharat.
देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों से रूबरू होने के लिए सब्सक्राइब कीजिए आपका अपना चैनल NTTV Bharat.